इससे पहले कि आप तक कोरोना वायरस का अपडेट पहुंचाएं, आप तक एक अच्छी खबर पहुंचाना ज़रूरी है। राजेश्वर सिंह मनहास, कोबरा कमांडो, जिन्हें नक्सलवादियों ने छत्तीसगढ़ में काफ़ी दिनों तक बंदी बनाकर रखा था, उन्हें छोड़ दिया गया है। लेकिन वहीं दूसरी ओर Jammu कश्मीर की स्थिति की भी बात करना ज़रूरी है, क्योंकि आज ही जहां डीसी Jammu ने एक ऑर्डर ये दिया है कि जितने भी मेले हैं, जितनी भी एग्जीबिशंस हैं, उन्हें वाइंड अप कर दिया जाए। वहीं दो micro-containment zones भी Jammu डिस्ट्रिक्ट में बना दिए गए हैं। जीजीएम साइंस कॉलेज, जहां से कल भी 30 केसेस Covid-19 के सामने आए थे और आज के दिन में भी बताया जा रहा है कि लगभग 25 केसेस आज भी Covid-19 के आए हैं। GGM science college canal road के आसपास के एरिया को भी micro, micro-containment zone DC Jammu ने एक ऑर्डर देकर डिक्लेयर कर दिया है। साथ ही में एरिया जो संस्कृत यूनिवर्सिटी कंगर मोड़ भलवाल में है, उसके आसपास के एरिया को भी micro-containment zone डिक्लेयर कर दिया गया है। micro-containment zone से मतलब ये कि उस एरिया में किसी को भी आने जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, उस एरिया में एग्रेसिव टेस्टिंग की जाएगी, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की जाएगी। उस एरिया में, अ, जो रहने वाले लोग हैं उनसे कह दिया जाएगा कि वो अपने घरों में ही रहें, बाहर ना निकलें, और साथ ही में पैरामीटर सेट कर दिया जाएगा ये इंश्योर करने के लिए कि वहाँ पर अगर और भी लोग कोविड पॉजिटिव हैं तो उन्हें जल्दी से जल्दी आइडेंटिफाई किया जा सके। इन दो लोकेशंस को आज एक ऑर्डर निकाल कर डीसी Jammu ने micro-containment zone डिक्लेयर कर दिया है। और उसके अलावा आप तक आज की खबर पहुंचा दें कि आज के दिन में कल से भी ज़्यादा Covid-19 के केसेस जो हैं वो देखने को मिले हैं। कल लगभग 812 Covid-19 के केसेस Jammu कश्मीर में आए थे। आज हाईएस्ट सिंगल डे स्पाइक, अब ये नंबर और ज़्यादा बढ़ चुका है। 835 Covid-19 के केसेस आज पूरा दिन में Jammu कश्मीर में पॉजिटिव आए हैं। उनमें से 280 केसेस जहां Jammu डिवीज़न के हैं, वहीं 555 केसेस कश्मीर डिवीज़न के हैं जो Covid-19 के हैं। लेकिन एक, अ, और इन्फॉर्मेशन, अ, वो ये कि Covid-19 के कारण मौतें, जो कल के दिन में 4 मौतें Jammu डिवीज़न से ही हुई थी, आज के दिन में इन्फॉर्मेशन ये मिल रही है कि एक Covid-19 के कारण डेथ हुई है, वो भी कश्मीर डिवीज़न से। लेकिन उसके बावजूद भी अभी पिछले पूरे हफ्ते में ऐसा एक भी दिन देखने को नहीं मिला जहां पर Covid-19 ने किसी की जान ना ली हो। आज की अगर बात करें तो श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में 349 Covid-19 के केसेस आज पॉजिटिव आए हैं। उनमें से जहां 61 लोग ट्रैवलर्स हैं, वहीं 288 लोकल्स हैं जो कि कोविड पॉजिटिव आए हैं। उसके अलावा बारामूला है और वहाँ पर 74 Covid-19 के केसेस आज के दिन में पॉजिटिव आए हैं, जिनमें से 4 ट्रैवलर्स हैं और 70 अन्य लोग हैं जो कोविड पॉजिटिव आए हैं। बडगाम की भी बात करें, बडगाम में 24 केसेस आज के दिन में आए हैं, जिनमें से 2 केसेस ट्रैवलर्स के हैं और 22 अन्य केसेस हैं।
Jammu डिस्ट्रिक्ट की अगर बात की जाए तो Jammu डिस्ट्रिक्ट में आज के दिन में आईआईएम से भी 19 केसेस Covid-19 के आए थे और उसके अलावा अभी जो रिसेंट इन्फॉर्मेशन है, पांच नए कोरोना केसेस जो हैं वो मल्होत्रा स्ट्रीट Jammu से भी Covid-19 के आए हैं। यानी कि लगातार आसपास के इलाकों से Jammu डिस्ट्रिक्ट में भी Covid-19 के पॉजिटिव केसेस आते जा रहे हैं। बडगाम डिस्ट्रिक्ट की मैं बात कर रही थी, 24 केसेस आज के दिन में आए हैं। उसके बाद पुलवामा, पुलवामा से भी 8 केसेस Covid-19 के आए हैं, जिनमें से चार ट्रैवलर्स हैं और चार अन्य लोग हैं जो कोविड पॉजिटिव आए हैं। कुपवाड़ा से 31 केसेस आए हैं, जिनमें पांच ट्रैवलर्स हैं, 26 लोकल्स हैं जो कोविड पॉजिटिव आए हैं। अनंतनाग से 22 केसेस हैं, चार ट्रैवलर्स हैं, 18 अन्य हैं जो कोविड पॉजिटिव आए हैं अनंतनाग से। और उसके अलावा बांडीपुरा से 18 केसेस आए हैं, 18 के 18 लोकल्स हैं जो कोविड पॉजिटिव आए हैं। साथ ही में गांदरबल की अगर बात की जाए, गांदरबल से भी सात लोकल्स हैं जो कि कोविड पॉजिटिव आ चुके हैं और कुलगाम से 18 केसेस आए हैं, जिनमें से पांच ट्रैवलर्स हैं, 13 लोकल्स हैं जो कोविड पॉजिटिव आए हैं और शोपियां से चार केसेस आए हैं, जिनमें से तीन लोकल्स हैं और एक ट्रैवलर है। अब बात करें Jammu डिवीज़न की, और Jammu डिवीज़न में हाईएस्ट नंबर ऑफ केसेस जो अभी लगातार देखने को मिल रहे हैं वो Jammu डिस्ट्रिक्ट के ही हैं। आज भी Jammu डिस्ट्रिक्ट में 148 Covid-19 के केसेस पॉजिटिव आए हैं, जिनमें से दो ट्रैवलर्स हैं, लेकिन 146 लोकल्स हैं जो कि कोविड पॉजिटिव आए हैं। उधमपुर से 35 केसेस आए हैं, 28 उनमें से ट्रैवलर हैं, सात अन्य लोग हैं जो कोविड पॉजिटिव आए हैं। रजौरी से नौ मामले बने, दो ट्रैवलर्स के और सात लोकल्स के। डोडा से भी आज चार लोकल्स जो हैं वो कोविड पॉजिटिव आए हैं। कठुआ से 20 केसेस आए हैं, जिनमें से पांच ट्रैवलर्स हैं, तो 15 लोकल्स हैं जो कि Covid-19 के लिए पॉजिटिव आए हैं। और सांबा से आठ केसेस जो हैं वो पॉजिटिव आए हैं, जिनमें से एक ट्रैवलर है, सात लोकल्स हैं। किश्तवाड़ से चार केसेस आए हैं, दो ट्रैवलर्स हैं, दो लोकल्स हैं। पुंछ से भी तीन केसेस Covid-19 के आज के दिन में आए हैं, जिनमें से एक ट्रैवलर हैं और दो लोकल्स हैं। रामबन से दो केसेस आए हैं, एक ट्रैवलर का और एक लोकल का। साथ ही में रियासी से आज सेकंड हाईएस्ट Covid-19 के केसेस अगर किसी डिस्ट्रिक्ट से आए हैं तो वो रियासी डिस्ट्रिक्ट है, जहां पर 34 ट्रैवलर्स और 13 अन्य लोग जो हैं वो Covid-19 के लिए पॉजिटिव आए हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो आज 280 लोग जो Jammu डिवीज़न से कोविड पॉजिटिव आए हैं, उनमें से 76 ट्रैवलर्स हैं, तो 204 लोकल्स हैं। वहीं कश्मीर डिवीज़न का भी सेम ही हाल है, 555 Covid-19 के केसेस अगर आए हैं तो 86 ट्रैवलर्स हैं और 469 अन्य लोग हैं जो कि कोविड पॉजिटिव आए हैं। साथ ही में आज जो ऑर्डर मैंने आपको बताया कि micro containment zones दो Jammu डिस्ट्रिक्ट में डिक्लेयर कर दिए गए हैं। एक जीजीएम साइंस कॉलेज के आसपास के एरिया को जो है माइक्रो कंटेनमेंट जोन डिक्लेयर कर दिया गया है और उसके साथ साथ संस्कृत यूनिवर्सिटी जो कंगर मोड़ भलवाल में है उसे भी डिक्लेयर कर दिया गया है माइक्रो कंटेनमेंट जोन। और माइक्रो कंटेनमेंट जोन के बारे में आप जानते हैं कि वहाँ पर मुकम्मल लॉकडाउन होता है, जिस भी एरिया को कंटेनमेंट जोन डिक्लेयर कर दिया जाए। इस माइक्रो कंटेनमेंट जोन में शॉप्स नहीं आप खोल सकते, इस माइक्रो कंटेनमेंट जोन में आने जाने की इजाज़त नहीं है, इस माइक्रो कंटेनमेंट जोन में लोगों को ये कहा जाता है कि वो अपने घरों में ही रहें, यहाँ से बाहर निकलने की इजाज़त जो है वो नहीं दी जाती। ये इसीलिए क्योंकि यहाँ पर जो है इन्हीं एरियाज़ में लगातार Covid-19 के केसेस जो हैं वो आए। साथ ही में आज के दिन में मल्होत्रा स्ट्रीट Jammu से भी 5 नए Covid-19 के केसेस जो हैं वो पॉजिटिव आ चुके हैं। बात करें रिकवरीज़ की तो आज के दिन में 246 रिकवरीज़ भी Covid-19 के कारण हुई हैं, जिनमें 22 रिकवरीज़ Jammu डिवीज़न से हुई हैं और उसके अलावा 224 रिकवरीज जो हैं वो कश्मीर डिवीज़न से हुई हैं। बात बस इतनी कि डेली जो है वो लगातार Covid-19 के केसेस बढ़ते नज़र आ रहे हैं। हर एक डिस्ट्रिक्ट की एडमिनिस्ट्रेशन अपने अपने तरीके से कोशिश कर रही है इस बीमारी को कंट्रोल करने की, इसे फैलने से रोकने की, लेकिन उसके बावजूद भी नंबर ऑफ़ केसेस जो हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। एक फैसला डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन Jammu ने लिया कि फेयर्स जो हैं, एग्जीबिशंस हैं, उन्हें बंद किया जाए, लेकिन जहां देखने को ये मिल रहा है कि उन फेयर्स में, उन एग्जीबिशंस के जो ऑर्गेनाइजर्स हैं, उनका ये कहना है कि ऑलरेडी बहुत कम लोग जो हैं वो इन एग्जीबिशंस में आ रहे हैं और अगर बंद किया जाएगा तो हमारे पेट पर वो लात मारने के बराबर है, क्योंकि अभी तक हम लॉस में ही चल रहे हैं। एकदम से 24 घंटे में हमें वाइंड अप करने के लिए कह दिया गया है, तो हम किस तरीके से मैनेज कर पाएंगे। वहीं दूसरी ओर कश्मीर के एडमिनिस्ट्रेशन से लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि आपने तो बिल्कुल टूरिस्ट के लिए सब कुछ ओपन कर रखा है, वहाँ पर ना कोई एसओपीज़ फॉलो किए जा रहे हैं, ना मास्क पहनना मैंडेटरी है, गार्डन्स खुले हैं, पार्क्स खुले हैं, वहाँ पर जो टूरिस्ट हैं वो घूम रहे हैं, तो फिर Covid-19 का ये जो एनफोर्समेंट है वो खाली क्या आम लोगों के लिए है? लेकिन ये भी आपको समझना होगा कि जहाँ ट्रैवलर्स तो पॉजिटिव आ ही रहे हैं, वहीं जो नंबर ऑफ़ केसेस हैं उनमें लोकल्स की तादाद ज़्यादा आ रही है। पहले Jammu डिवीज़न में देखने को मिल रहा था कि ट्रैवलर्स ज़्यादा थे, लोकल्स कम थे, लेकिन इस टाइम पर हालात जो हैं वो लोकल्स के लिए भी बिगड़ चुके हैं, यानी कि जो Jammu डिवीज़न के रहने वाले लोग हैं वो भी कोविड पॉजिटिव आ रहे हैं। इसके चलते वैक्सीनेशन ड्राइव को जो है स्पीड अप कर दिया गया है एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा, और भी नए नए वैक्सीनेशन सेंटर्स जो हैं वो बनाने की कोशिश की जा रही है। आप लोगों से यही गुजारिश कि एसओपीज़ को ज़रूर फॉलो करें और साथ ही में हो सके तो अपने आप को वैक्सीनेट ज़रूर करवाएं।